इसमें मक्के का सीड इस समय विराजमान है। इस मशीन को छोड़ के कोई मशीन अभी ऐसी नहीं जो बिल्कुल एग्जैक्ट ये काम कर सके। इसमें आप खाद भी जो है वो साथ ही साथ सोइंग के समय आप डाल रहे हैं। समय की और पैसे दोनों की बचत है। पचास जो हार्स पावर रेंज वाले ट्रैक्टर हैं वो उस पर बेस्ट चलती है।
कई फसलें होती हैं जिनका बीज खेत में लगाते समय उनके बीच में एक निश्चित दूरी बनाए रखना बहुत ज़रूरी होता है। इससे फसल का जो उत्पादन है वो भी बेहतर होता है। तो आज हम आपको एक ऐसी ही मशीन के बारे में बताने जा रहे हैं जिसका इस्तेमाल आप मक्के धान की खेती से लेकर सब्जियों की खेती तक कर सकते हैं। खरीफ के सीज़न की बात करें तो मक्के की खेती के लिए और धान की खेती के लिए बहुत फ़ायदेमंद है। इसका नाम है न्यूमेटिक सीड ड्रिल। हमारे साथ में इस समय पंतनगर कृषि विश्वविद्यालय के वैज्ञानिक सीजीएम डॉक्टर जयंत जी मौजूद हैं। उनसे हम बातचीत करेंगे और इस मशीन के बारे में जानेंगे। सर, बहुत बहुत स्वागत है आपका हमारे साथ में।
धन्यवाद शैलेंद्र जी।
सर, ये जो मशीन है इसके बारे में सर बताएं, क्या है ये?
देखिए, इसका नाम जो है न्यूमेटिक सीड ड्रिल है। और जब हम आजकल एक आया है कॉमन टर्मिनोलॉजी है कि प्रिसीजन farming, तो प्रिसीजन farming में ये से होता है कि जो है प्रॉपर जो जिस डेप्थ पे सीड को ड्रॉप करना है, जिस उसकी सोइंग होनी है, वो डेप्थ मेंटेन रहे, जो particular seed to seed distance है वो मेंटेन रहे। तो इसके लिए न्यूमेटिक सीड ड्रिल जो है बहुत ही कामयाब मशीन है। इसका जो कॉन्सेप्ट है ये है कि pneumatic means that will be जो एयर के द्वारा कंट्रोल की जाती है। तो जैसे कि आप अगर देखें तो इस पर क्या होता है कि एक बीच में वो लगा हुआ है ब्लोअर, वहाँ से एक वैक्यूम क्रिएट होता है। ये वैक्यूम की ये पाइप आ रही है और ये जो है इसके जो <clears throat> ये सीड सीड बॉक्स है, इसमें मक्के का सीड इसमें विराजमान है और ये कॉनिकल शेप में है, जिससे कि एंगल ऑफ रिपोज जो है जिसको स्लाइडिंग करते हुए नीचे आता है। लेकिन नीचे क्या है, नीचे जब सीड जाता है तो इसमें से वो एयर जो एयर जो है वो उतना ही उसको सेट करते हैं कि जो एक बीज का वजन होता है उसके हिसाब से वो एयर सेट होती है, उसी को एक बीज को वो सक करेगा। सक करने के बाद आगे वो ड्रॉप करता है एक रोलर में, उस रोलर से वो ज़मीन के नीचे चला जाता है। आप यहाँ देखेंगे ज़मीन पे ये एक पर्टिकुलर डिस्टेंस पे ये सीड गिरे हुए हैं। इसके बाद ये नीचे फरो ओपनर लगा है। फरो ओपनर इसकी जो सोइंग होती है पाँच सेंटीमीटर सात सेंटीमीटर, वो हम कंट्रोल कर लेते हैं हाइड्रोलिकली।
यानी कि अगर इनके बीच की दूरी में बदलाव करना है वो भी किया जा सकता है।
वो उसके जैसे अगर आप पत्ता गोभी लगा रहे हैं तो उस समय हमें दूसरी स्पेसिंग रखनी है, बंद गोभी लगानी वही है, लेकिन हरी मिर्च की भी इससे सोइंग हो सकती है। इवन प्याज, ओनियन जो कि ट्रांसप्लांटिंग के द्वारा लगाया जाता है, अब इस मशीन के द्वारा जो है आप डायरेक्ट सीड को उतनी दूरी पे लगा के छोड़ सकते हैं और ट्रांसप्लांटिंग का समय बचा सकते हैं। क्योंकि प्याज का जैसे पौधा हुआ, फिर आप जब उखाड़े, फिर ट्रांसप्लांटिंग किए तो वो दस दिन पंद्रह दिन उसकी जो मेच्योरिटी टाइम है वो कम हो जाता है। अब इसके <clears throat> इस मशीन का उपयोग जो ये तराई रीजन में पिछले तीन चार साल से बहुत ज़्यादा होने लगा है। उसका रीज़न ये है कि मक्के की फसल का जो माननीय प्रधानमंत्री जी का मिलेट योजना थी और जो इसका जो मिनिमम प्राइस कर दिया गया है तेईस सौ रुपये लगभग, बाईस सौ सत्तर के आसपास है, उससे किसान के लिए बहुत फ़ायदेमंद हो गया है। क्योंकि एक एकड़ में आज के दिन में जो हमारे हाइब्रिड सीड हैं वो 35 से 60 क्विंटल तक प्रति एकड़ हमें मक्के की उपज देने लगी है। और दूसरा इसमें पानी की रिक्वायरमेंट कम है। पानी की रिक्वायरमेंट कम यह है कि अगर ये हम अगर उसकी बात करते हैं तो एक किलो मक्का पैदा करने में जहाँ 200 से 300 लीटर पानी लगता है, वहीं इस समय अगर हम धान की खेती करते हैं तो उसमें करीब ढाई हज़ार से चार हज़ार पाँच हज़ार लीटर पानी की रिक्वायरमेंट होती है एक किलो के लिए, राइस के लिए।
एक किलो के लिए।
तो उस हिसाब से अगर हमें अपने आने वाली जनरेशन के लिए पानी को सेव करना है और ये करना है, वो बचत करनी है, वाटर टेबल को सस्टेन करना है, तो हमें जो है मक्के की खेती एक अच्छा ऑप्शन है। दूसरा ये मिलेट है, मोटा अनाज है, ये सेहत के लिए भी है। और अब कई इंडस्ट्रियाँ ऐसी आ गई हैं जहाँ मक्के की डिमांड बहुत ज़्यादा है। जैसे इस एरिया में <coughs> ग्लूकोज बनाने की, फ्रुक्टोज़ बनाने की, फ्रुक्टोज़ एक नया आइटम आया जो कि <coughs> चीनी का सब्सटीट्यूट है और बहुत कॉस्टली आइटम है। और मक्के के साथ क्या है कि मक्के का हर पार्ट जो है अपने में है, इससे छिलके से तेल बनता है। छिलके जो इसका ब्रान है जब प्रोसेस में जाता है तो ब्रान से तेल भी पड़ बनता है, जो कि बहुत कॉर्न ऑयल बहुत महँगा ऑयल है। ये दो परसेंट डेढ़ परसेंट कॉर्न के में ऑयल भी रहता है। फिर उसके बाद अंदर जो चीज़ें वो ग्लूकोज है, उसको हम डिफरेंट प्रोसेस से कर लेते हैं। अब जो इसकी एक डिमांड अल्कोहल इंडस्ट्री में, इथेनॉल में हो गई है। इथेनॉल के जो कप जो हिंदुस्तान पेट्रोलियम या दूसरी जो हमारी सरकार ने किया है कि पेट्रोल में दस से पंद्रह परसेंट इसकी ब्लेंडिंग करनी है, तो वो एक अलग मार्केट हो रही। तो आने वाले समय में मक्के की खेती एक बहुत बड़ा किसानों के लिए फ़ायदेमंद धंधा होने वाला है। और दूसरा ये जो का
सर इस बीच में आपको रोकिए सर, ये जो मशीन के ऊपर हम एक बार आते हैं, क्योंकि मक्के पे भी हम फिर से आपसे और विस्तार से भी बात करेंगे। इस मशीन की जब हम बात करते हैं उपयोग की, क्योंकि इस समय बुआई का देखिए समय भी चल रहा है, तो ऐसे में ये जो बीज है, अब इसके फ़ायदे पे बताइए। अगर इस मशीन का इस्तेमाल ना करे किसान, डायरेक्ट बीज लगाता है और इससे लगाए तो कुछ बचत है बीज की?
बीज की बचत, समय की बचत है, बीज की बचत है। और दूसरा अगर हम इसमें इसमें आठ किलो सीड लगना है एक एकड़ में हमें, जो इसका छः से आठ किलो सीड रिक्वायरमेंट है, तो इस मशीन को छोड़ के कोई मशीन अभी ऐसी नहीं जो बिल्कुल एग्जैक्ट ये काम कर सके। तो उसके केस में जो कन्वेंशनल मेथड है ये है कि हम लेबर लगाएं, लाइन बनाएं, रस्सी बांधें लाइन टू लाइन मेंटेन करने के लिए। उसके बाद तो उसमें एक आदमी जो है खुरपी ले, लकड़ी लेके या कोई डिबलर यूज़ करके उस सीड को ड्रॉप करे, तो उसमें कॉस्ट बहुत ज़्यादा आती है और उतनी एरिया नहीं कवर कवर हो सकती जितनी एरिया पर्टिकुलर टाइम के बीच में हमें सोइंग कर देनी चाहिए। ये सबसे बड़ा है। और और इस मशीन के साथ है कि इसमें आप खाद भी जो है वो साथ ही साथ सोइंग के समय आप डाल रहे हैं।
हम देख रहे हैं कि बीज के साथ साथ ही खाद की भी लाइन चल रही है।
हाँ, और एक और आपने देखेंगे इस मशीन की खासियत, अगर देखेंगे तो ये थोड़ा बाहर की तरफ है और खाद और सीड के बीच में एक पर्टिकुलर स्पेस आ रहा है।
हम्म।
ऐसा नहीं है कि खाद गिरी हुई है उसी के ऊपर बीज गिरा हुआ है, क्योंकि ये एग्रोनॉमिकल रिकमेंडेशन है कि साइड में खाद गिरनी चाहिए, ना कि बीज के ऊपर या नीचे हो। तो ये इस मशीन की एक और खासियत है कि बिल्कुल उसको प्रिस्क्राइब, और फर्टिलाइज़र भी जो है जो उसको उसकी भी मीटरिंग सिस्टम बिल्कुल एक्यूरेट है, जितनी रिक्वायरमेंट है उतनी ही प्रति हेक्टेयर या प्रति एकड़ अप्लाई होगा।
तो सर इसमें तो बीज और खाद की बचत भी होती होगी फिर किसान की?
हाँ, बचत के अलावा कि हर जगह जितनी ज़रूरत है उतनी गिर रही है।
बिल्कुल सर, उसी हिसाब से।
आप जब हाँ मैनुअली अगर हम डालते हैं तो कहीं ज़्यादा हो जाता है, कहीं कम हो जाता है, तो उसका प्रभाव पौधे की ग्रोथ में पूरा नहीं आता और फिर अल्टीमेटली फसल का कम होना एक वो, वो फसल कम होनी ही होनी है।
जी
ये
सर, ये जो आपने बात अभी बीज वाली बताई, अगर कोई इस मशीन का इस्तेमाल नहीं करता है और वैसे बीज डालता है, अब एक एक वो बीज तो नहीं लगा सकता, तो फेंकता हुआ चला जाता है किसान, तो उसमें तो बर्बादी भी बहुत है बीज की।
वो तो फिर वो ये हाइब्रिड सीड की कॉस्ट भी बहुत ज़्यादा है, तीन सौ से साढ़े चार सौ रुपये के जी तक की है।
जी केजी है, एक एकड़ में कितना लग जाता है?
हाँ। एक एकड़ में छः से आठ के जी लगता है, डिपेंडिंग ऑन दी क्या मतलब हमने स्पेसिंग कर दी या किसान भी अपने हिसाब से कर लेता है।
अगर देखें तो 300 से 400 रुपये केजी का है हाइब्रिड बीज, और जो ज़रूरत है हमारी वो 6 से 8 केजी की है।
हाँ तो ये अठा हाँ
ठीक है, तो आठ चौक बत्तीस सौ रुपये का बीज हो गया एक एकड़ में, है ना।
जी हाँ और हाँ, लेकिन ये सबसे फ़ायदेमंद मक्के की खेती है आज दिन में।
तो अब सर लेकिन ये बताइए, अगर कोई इस मशीन के बिना लगाएगा तो ये भी संभव है फिर वो जो बत्तीस सौ का बीज लग रहा है वो और ज़्यादा लगेगा जब फेंकते हुए जाएगा तो?
फेंकते हुए तो पॉसिबिलिटी है ही नहीं, क्योंकि फिर उसमें इंटरकल्चर का है, इरिगेशन देना है, ये सब हाँ, तो बहुत दिक्कतें आती हैं आगे चल के।
जी मतलब दबाते हैं अगर वैसे किसी और विधि से,
तो अब लाइन में ही सोइंग हो रही है, जो हाइब्रिड सीड की जो मक्के की है वो लाइन में ही सोइंग होती है, या तो मशीन से हो रही है, नहीं तो वो रो में रस्सी बांध के या बांध के लाइन खींच के होती है।
उसमें लेबर कॉस्ट ज़्यादा हो जाती समय भी ज़्यादा।
लेबर कॉस्ट ज़्यादा होती है, समय भी ज़्यादा लगेगा आपका, और इसमें इस सब समय की और पैसे दोनों की बचत है। और इस मशीन को एक बात आपके दिमाग में ज़रूर आ रही होगी कि भाई साहब इसकी कीमत कितनी है। तो यह पहले तो विदेश इम्पोर्ट होती थी, लेकिन हमारे पंजाब के मैन्युफैक्चरर इसको बनाने लगे हैं।
बिल्कुल जाहिर सी
अब इसकी कास्ट छः से आठ लाख है, लेकिन साथ में आपका इसके ऊपर सब्सिडी है। लगभग हर स्टेट में इस पर मशीन के ऊपर सब्सिडी मिल रही है, किसान ले सकते हैं। इसके अलावा जो sub mission of agriculture mechanisation है, उसके तहत दो व्यवस्था की है भारत सरकार ने, जो कि हर स्टेट में लागू है। एक फार्मेसी बैंक, दूसरा कस्टम हायरिंग सेंटर। अगर कोई यूथ इस मशीन को ख़रीदता है, ट्रैक्टर को ख़रीदता है और चीज़ें ख़रीदता है, तो अभी तो उसमें एक और चीज़ बताना चाहूँगा, पहले इसकी लिमिट दस लाख रुपए तक की थी, अब उसको बढ़ा के भारत सरकार बहुत जल्दी तीस लाख करने वाली है। अभी डिसाइड वो पेंडिंग है, लेकिन हो जाएगा। तो यूथ एम्प्लॉयमेंट जनरेशन के लिए एक बहुत अच्छा कदम है। दूसरा, मान लीजिए किसी दस आठ किसान या आठ किसान मिलकर फार्मेसी बैंक बनाते हैं, तो उसमें भी ये मशीन को परचेज़ कर लेते हैं और अगल बगल दूसरे किसानों को भी चला सकते हैं या अपने ग्रुप में चला सकते हैं। तो इसमें कॉस्ट की बात नहीं है। और आप देखेंगे हापुड़ जो एरिया है हमारी डिस्ट्रिक्ट, वहाँ जाएंगे तो कई यूथों ने इसको ख़रीद के उसमें कस्टम हायरिंग सेंटर में वेजिटेबल farming में इसको यूज़ कर रहे हैं सब में। अभी सितंबर में ही वो, अगस्त सितंबर में वो पत्ता गोभी लगा देंगे, फूल गोभी लगा देंगे, टाइमली उसको काट लेते हैं।
खरीफ मक्का चल ही रहा है अभी,
खरीफ मक्का चले, फिर विंटर में जा जाएगी। अभी खरीफ में मेज चल रहा है, फिर विंटर इसके बाद मेज काट के मटर, मटर के बाद फिर
ये सारे बीज इसमें हो जाएंगे।
सब।
अच्छा, इसके साथ सर एक महत्वपूर्ण चीज़, ट्रैक्टर जो है उसकी कितनी क्षमता होनी चाहिए, हॉर्स पावर कितना होना चाहिए, क्योंकि कई बार किसान जो है ट्रैक्टर की क्षमता और जो साथ में यंत्र लगते हैं वो मैच नहीं हो पाने से नुकसान पा जाता है।
हाँ। करीब इसका जो पचास जो हॉर्स पावर रेंज वाले ट्रैक्टर हैं वो उस पर बेस्ट चलती है।
एक एकड़ में इससे बीज डालने पर लगभग कितना समय लगता होगा और क्या खर्च माना जा सकता है?
एक घंटे में एक हेक्टेयर करीब पूरा कर लेती है मशीन। और जो ये ट्रैक्टर है छः लीटर डीजल के, चार से छः लीटर अलग अलग मॉडल ट्रैक्टर के हैं, चार से छः लीटर डीजल एक घंटे में खाता है। तो एक हेक्टेयर पे हमारा जो है छः सौ रुपये तो डीजल का खर्चा है, बाकी ट्रैक्टर का डिप्रिसिएशन तो वो मान लें बारह सौ रुपये। ट्रैक्टर के अगर पूरा ड्राइवर वाइवर सारी कीमत जोड़ते हैं तो हज़ार से बारह सौ रुपये
बारह सौ रुपये प्रति हेक्टेयर सोइंग का काम हो जाएगा।
हो जाएगा।
हाँ हाँ ट्रैक्टर से।
तो आपने देखा इस मशीन को और यहाँ पर डॉक्टर जयंत ने हम लोग को बताया, किसान भाइयों आपको बताया कि ये जो मशीन है किस तरह से ये बीज डालने के काम में आती है। बीज के साथ साथ इसमें खाद भी पड़ जाती है और सभी चीज़ें बिल्कुल जो एक मानक होना चाहिए उसको पूरा करते हुए, सबसे महत्वपूर्ण बात कि मानक जो है उनको पूरा करते हुए और इसका इस्तेमाल करने से एक तरफ जहां खेती की लागत किसान की वो कम होती है, क्योंकि अगर बिना मशीन के यही काम किया जाए तो लेबर कॉस्ट बढ़ जाएगी। दूसरी तरफ उत्पादन जो है फसल का वो और बेहतर होता है, क्योंकि बहुत अच्छे तरीके से जो बीज है वो डाला गया और चाहे मक्का हो, चाहे धान हो, चाहे अन्य सब्जी से जुड़ी हुई फसलों की बात की जाए, उन सभी में ये मशीन काफ़ी काम की है। शैलेश अरोड़ा, gaon junction.